हैलो दोस्तों, Ncert Aim Point में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे Uttarakhand Board class 12th का फिजिक्स के सिलेबस के बारे में, जो कि 2022 टू 2023 यानी 2023 में जो आपके एग्जाम होने वाले हैं, तो सिलेबस कंप्लीटली है। तो आप वीडियो में बने रहना, मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट पूरी जानकारी देने वाला हूं कि क्या-क्या आपके सिलेबस फिजिक्स में आने वाला है Class 12th। तो फिजिक्स 1 टू 9 इसका कोड है, थ्योरी Class 12th, टाइम 3 हावर्स यानी 3 घंटे आपका टाइम रहेगा पेपर का। तो बात कर लेते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपके पर यूनिट कितने मार्क्स का आने वाला है। तो सबसे पहली यूनिट है आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, जिसको बोलते हैं स्थिर वैद्युतिकी, वो आएगा आपका 8 मार्क्स का। करंट इलेक्ट्रिसिटी जिसको बोलते हैं धारा वैद्युतिकी, वो भी आएगा आपका 8 मार्क्स का। Magnetic effect of current and magnetism, इसको बोलते हैं धारा का चुंबकीय प्रभाव एवं चुंबकत्व, ये भी आएगा आपका 8 मार्क्स का। Electromagnetic induction and alternative current, यह है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, और जो आपका अल्टरनेटिव करंट है प्रत्यावर्ती धारा, यह आएगा आपका 9 मार्क्स का। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव विद्युत चुंबकीय तरंगे, यह आएगा आपका 3 मार्क्स का। ऑप्टिक्स जिसको कहते हैं प्रकाशिकी, यह है आपका 15 मार्क्स का आएगा आपके एग्जाम में। ड्यूल नेचर ऑफ मैटर पदार्थ की द्वैतीय प्रकृति, यह आएगा आपका 5 मार्क्स का। एटम एंड न्यूक्ली यानी परमाणु एवं नाभिक, यह आएगा आपका 7 मार्क्स का। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस अर्थात इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां, यह आएगा आपका 7 मार्क्स का। टोटल आपकी 9 यूनिट है और 9 यूनिट आपकी मैंने आपको मार्क्स बता दिए हैं कौन कौन से किस यूनिट में से आएंगे, तो आप इनको अपने जो रजिस्टर है आपका उसमें आप लिख लेना, जो नोट्स वाला रजिस्टर है या बुक अदरवाइज कहीं पर भी आप लिख सकते हो इसको। तो टोटल आपकी जो थ्योरी होने वाली है वो 70 मार्क्स की होने वाली है, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिलेबस को लेकर कि ये जो 9 यूनिट है इनमें कितना कितना सिलेबस हमारा डिलीट हुआ है। तो सबसे पहले हम यूनिट को देख लेते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक, जिसको बोलते हैं स्थिर वैद्युतिकी। ये आपको इंग्लिश में यहाँ पर दिया हुआ है, बट मैं आपको इसको कंप्लीटली हिंदी में समझाने वाला हूँ, एक एक यूनिट को पर चैप्टर लेकर। तो जो इंग्लिश वाले बच्चे हैं वो देख सकते हैं इसको। ये करंट इलेक्ट्रिसिटी है जिसको धारा वैद्युतिकी बोलते हैं, जो जो उनके सिलेबस में, बाकी मैं हिंदी में इसको पूरा कंप्लीट आपको बताने वाला हूँ। तो ये यूनिट 4 electromagnetic induction and alternative current, तो जो इंग्लिश के बच्चे हैं वो देख सकते हैं। ऑप्टिक्स, और यूनिट 7 है dual nature of matter and radiation. बाकी हम अभी बात करने वाले हैं हिंदी में पर चैप्टर। एटम एंड न्यूक्ली यानी परमाणु एवं नाभिक, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। तो ये है सब कुछ आपका जो आपका एग्जाम में आने वाला है। बाकी अब हम बात करते हैं आपके सिलेबस के बारे में। तो सबसे पहला जो यूनिट है स्थिर वैद्युतिकी, उसमें 4 चैप्टर लिए हुए हैं। तो पहला चैप्टर इसमें विद्युत आवेश और विद्युत क्षेत्र। तो इसमें जो पहला आपका जो आपका सिलेबस में है वो है विद्युत आवेश। दूसरा आवेश का संरक्षण, कूलाम का नियम, दो बिंदु आवेशों के बीच बल, बहुल विद्युत आवेशों के बीच बल यानी बहुत सारे आवेशों के बीच बल, अध्यारोपण का सिद्धांत तथा आवेश का अविरत वितरण।
नेक्स्ट, विद्युत क्षेत्र बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र रेखाएं, विद्युत द्विध्रुव, विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, अक्षीय और निरक्षीय स्थिति में समरूप विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव पर बल आघूर्ण। तो ये आपके चैप्टर फर्स्ट का सिलेबस है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं गॉस की प्रमेय में। गॉस की प्रमेय में आपका विद्युत फ्लक्स, गॉस की प्रमेय और उसके अनुप्रयोग, अनंत प्रकार के सीधे आविष्ट चालक, अनंत आकार की आवेश की समतल चादर, आविष्ट खोखले गोलीय चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अंदर व बाहर, केवल अंदर और बाहर आपको देखनी है, पृष्ठ पर नहीं देखनी है। ठीक है, वो सिलेबस में नहीं है। विद्युत विभव, विद्युत विभव में विभवांतर, बिंदु आवेश, आवेश आवेशों का निकाय, विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव, समविभव पृष्ठ और इसकी विशेषताएं, दो बिंदु आवेशों के निकाय की तथा स्थिर विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा। तो ये आपके सिलेबस में है। विद्युत धारिता तथा स्थिर विद्युत जनित्र, इसमें चालक और अचालक, चालक में मुक्त एवं बद्ध इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति, परावैद्युत तथा विद्युत ध्रुवण, धारित्व यानी कैपेसिटर एंड धारिता की अवधारणा यानी कैपेसिटेंस की अवधारणा, संधारित्रों को श्रेणीक्रम और समांतर क्रम में संयोजन, संधारित्र में संग्रहित ऊर्जा यानी स्टोर्ड एनर्जी, बिना परावैद्युत के तथा परावैद्युत सहित समांतर पट संधारित्र की धारिता, वान डी ग्राफ जनित्र आपका सिलेबस से डिलीट हो चुका है। तो विद्युत धारा यानी चैप्टर फाइव की बात करते हैं। विद्युत धारा धात्विक चालक में आवेश का प्रवाह, अनुगमन वेग, आवेश की गतिशीलता, मोबिलिटी और उनका विद्युत धारा में संबंध। ओम का नियम, विद्युत प्रतिरोध, वी आई अभिलाक्षणिक वक्र, रेखीय अरेखीय, लीनियर नॉन लीनियर, विद्युत ऊर्जा, शक्ति, विद्युत प्रतिरोधकता, चालकता, कार्बन प्रतिरोध, उनका रंग, रंग कोड, प्रतिरोधों का श्रेणी संयोजन, समांतर संयोजन, प्रतिरोध पर ताप का प्रभाव। तो ये आपका यूनिट फाइव था। यूनिट सिक्स पर बात कर लेते हैं। सरल परिपथ, सिंपल सर्किट, सेल का आंतरिक प्रतिरोध, सेल का विभवांतर तथा विद्युत वाहक बल, सेलों का श्रेणीक्रम तथा समांतर संयोजन, किरचॉफ के नियम सरल परिपथ में और अनुप्रयोग, किरचॉफ के नियम और उसके अनुप्रयोग उदाहरण सहित, व्हीटस्टोन सेतु, मीटर सेतु, विभवमापी का सिद्धांत और विभव मापन में वह दो सेलों के विद्युत वाहक बल की तुलना करने में उसका उपयोग, सेल के आंतरिक प्रतिरोध का मापन। नेक्स्ट देख लेते हैं आगे चैप्टर सेवन, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, चुंबकीय क्षेत्र की अवधारणा, ओस्टेड का प्रयोग, बायोसेवर्ट का नियम और वर्ताकार धारावाही कुंडली में इसका उपयोग। तो वर्ताकार धारावाही कुंडली में केंद्र पर भी हम चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर सकते हैं और उसके अक्ष पर किसी बिंदु पर भी चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर सकते हैं। तो इसके तीन अनुप्रयोग है, वो आप तैयार कर लेना। एम्पियर का परिपथीय नियम और इसके सीधे अनंत लंबाई धारावाही चालक, फिर दूसरा सीधी परिनालिका टोरोइड परिनालिका में उपयोग, समरूप चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र में गतिमान आवेश पर बल, साइक्लोट्रॉन, या आपके सिलेबस में समरूप चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर बल, दो सीधे समांतर धारावाही चालकों के बीच बल, एम्पियर की परिभाषा, समरूप चुंबकीय क्षेत्र में धारा लूप पर बल आघूर्ण, चल कुंडली धारा मापी तथा इसकी धारा सुग्राहिता, वोल्टेज सुग्राहिता, इसको एमीटर और वोल्टमीटर में कैसे परिवर्तन कर सकते हैं, ये भी आपके सिलेबस में है। तो आगे देख लेते हैं चैप्टर एट चुंबकत्व, जिसको मैग्नेटिज्म बोलते हैं। चुंबकीय द्विध्रुव के रूप में धारा लूप तथा इसका चुंबकीय आघूर्ण, वर्तीय पथ पर गति करते हुए इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, चुंबकीय द्विध्रुव छड़ चुंबक के कारण उसकी अक्ष और निरक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, समरूप चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय द्विध्रुव यानी छड़ चुंबक पर बलयुग्म का आघूर्ण, छड़ चुंबक की धारावाही प्रणालिका से समानता कैसे होनी चाहिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं और इसके गुण, भूचुंबकत्व तथा इसके चुंबक तत्व, प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय तथा लोह चुंबकीय पदार्थ और उनके उदाहरण, विद्युत चुंबक तथा उसकी प्रबलता को प्रभावित करने वाले कारक और स्थायी यानी स्थायी चुंबक। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं चैप्टर नाइन पर, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। विद्युत चुंबक प्रेरण में आपका पहला ही डेफिनेशन विद्युत चुंबकीय प्रेरण, फैराडे के नियम, प्रेरित विद्युत वाहक बल और धारा, लेंज का नियम, स्व तथा अन्योन्य प्रेरकत्व, भंवर धाराएं, विस्थापन धारा की आवश्यकता है। चैप्टर नाइन है आपका। तो अब बात कर लेते हैं चैप्टर टेन पर, प्रत्यावर्ती धारा, अल्टरनेट करंट। तो इसमें प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती वोल्टेज तथा धारा के शिखर एवं वर्ग माध्य मूल मान, प्रतिबाधा एवं प्रतिघात, एल एस एल सी दोलन, केवल गुणात्मक अध्ययन करना है आपको। श्रेणी एल सी आर परिपथ, अनुनाद, प्रत्यावर्ती धारा परिपथों में शक्ति, वाटिन धारा, ट्रांसफर एवं प्रत्यावर्ती धारा जनित्र। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं विद्युत चुंबकीय तरंगे में। विद्युत चुंबकीय तरंगे एवं उनकी विशेषताएं, केवल गुणात्मक विचार करना है आपको। विद्युत चुंबकीय तरंगों की अनुप्रस्थ प्रकृति ये आपको पता होना चाहिए। विद्युत चुंबकीय तरंगों का वर्णक्रम, रेडियो तरंगे, सूक्ष्म तरंगे, अवरक्त किरणें, दृश्य प्रकाश, पराबैंगनी किरणें, एक्स किरणें तथा गामा किरणें, इनके उपयोग पर प्रारंभिक विचार और इनके तथ्य। विस्थापन धारा, नेक्स्ट है विस्थापन धारा, तो ये आपके सिलेबस में है। अध्याय ट्वेल्व, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन। प्रकाश का परावर्तन, गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पणों के लिए सूत्र, प्रकाश का अपवर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, उसके अनुप्रयोग और प्रकाशिक तंतु। तो ये आपका चैप्टर ट्वेल्व का है। आगे बात कर लेते हैं गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन, अध्याय थर्टीन। तो इसमें गोलीय पृष्ठ पर पृष्ठों पर अपवर्तन कैसे होता है, ठीक है। पतले गोलीय लेंस, पतले लेंस के लिए सूत्र, लेंस द्वारा प्रकाश का अपवर्तन। देखो पतले गोलीय लेंस का या पतले लेंस के लिए सूत्र, लेंस मेकर सूत्र, लेंस द्वारा प्रकाश का अपवर्तन, आवर्धन, लेंस की क्षमता, संपर्क में स्थित दो पतले लेंस, संपर्क में स्थित दो पतले लेंस का संयोग। तो ये आपके सिलेबस में। प्रकाशिक यांत्रिक जिसको ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं, ये फोर्टीन चैप्टर है आपका। इसमें आपको मानव नेत्र, प्रतिबिंब बनाना, समंजन क्षमता, दूरदृष्टि उनका निवारण, ये आपके सिलेबस में नहीं है, ये डिलीट हो चुका है। केवल और केवल इसमें सूक्ष्मदर्शी तथा खगोलीय दूरदर्शी, परावर्ती और अपवर्ती दोनों उनकी आवर्धन क्षमता है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण तथा वर्णक्रम, अध्याय 15, प्रिज्म द्वारा प्रकाश का अपवर्तन तथा वर्ण विक्षेपण, प्रकाश का प्रकीर्णन, आकाश का नीला रंग, सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय आकाश का लाल रंग दिखाई देना, क्यों रंग दिखाई देता है, ये आपको तैयार कर लेना है। अध्याय 16 है प्रकाश का तरंग सिद्धांत, वेव थ्योरी ऑफ लाइट, तरंगार किसको कहते हैं, हाइगेन का सिद्धांत, तरंगार के उपयोग द्वारा समतल पृष्ठ पर समतल तरंगार का परावर्तन तथा अपवर्तन, हाइगेन के सिद्धांत द्वारा परावर्तन और अपवर्तन के नियमों की उत्पत्ति। आगे बात कर लेते हैं अध्याय 17 पर प्रकाश का व्यतिकरण तथा विवर्तन, व्यतिकरण यंग का द्विश्रित प्रयोग यानी यंग का डबल स्लिट प्रयोग एवं फ्रिंज की चौड़ाई के लिए सूत्र, कला संबंध स्रोत तथा स्थायी व्यतिकरण, प्रकाश का विवर्तन एक झिर्री द्वारा प्रकाश का विवर्तन, केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई, सूक्ष्मदर्शी एवं दूरदर्शी की विभिन्न विभेदन क्षमताएं। प्रकाश का ध्रुवण में बात करते हैं चैप्टर 18, तो ध्रुवण, समतल ध्रुवित प्रकाश, बूस्टर का नियम, ध्रुवित प्रकाश एवं पोलराइड के उपयोग, यानी समतल ध्रुवित प्रकाश क्या है, पोलराइड क्या है, उसके यूज क्या है। आगे बात कर लेते हैं चैप्टर 19 प्रकाश विद्युत प्रभाव, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पीईई। तो इसमें प्रकाश की द्वितीय प्रकृति, प्रकाश विद्युत प्रभाव, हर्ट्ज और लेनार्ड के प्रयोग, आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण, प्रकाश का कण स्वभाव, द्रव्य तरंगे क्या होती हैं, कणों की तरंग प्रकृति, डी ब्रोगली संबंध, डेविसन तथा जर्मर। नेक्स्ट चैप्टर की बात कर लेते हैं चैप्टर 20 परमाणु की संरचना और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। इसमें अल्फा कणों का प्रकीर्णन प्रयोग, अल्फा कणों का जो प्रकीर्णन प्रयोग है जो रदरफोर्ड के द्वारा दिया गया था, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, बोर का परमाणु मॉडल वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, ऊर्जा स्तर, एनर्जी लेवल, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, तो ये आपको तैयार कर लेना है, यही हमारे सिलेबस में से बाहर कुछ नहीं आएगा। अध्याय 21 नाभिकीय भौतिकी। अच्छा, इसमें आप जो परमाणु की संरचना और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम है, इसमें आप एक्स किरणें भी करके जाना, एक्स किरणें भी आप तैयार करके जाना कि एक्स किरणें क्या हैं और इनके गुण क्या हैं, तो तीन चार गुण इनके जरूर पढ़ लेना। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं नाभिकीय भौतिकी, जिसको बोलते हैं nuclear physics, very very most important chapter 21। नाभिक की संरचना एवं आकार, परमाणुक द्रव्यमान, समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक, रेडियो एक्टिव जो किरणें होती हैं, अल्फा बीटा विकिरणें और उनके गुण आपको तैयार करके जाने। रेडियो एक्टिव छह संबंध नियम, द्रव्यमान ऊर्जा संबंध, द्रव्यमान क्षति प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा और द्रव्यमान संख्या के साथ इनका परिवर्तन कैसे होता है, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय रिएक्टर, ये आपको तैयार कर लेने हैं। लास्ट चैप्टर की तरफ बात करते हैं अर्धचालक युक्तियां, जिसको लॉजिक गेट कहते हैं। इसमें आपको अर्धचालक क्या होते हैं, अर्धचालक डायोड, अर्धचालक डायोड अग्र तथा उत्कर उत्क्रम अभिनति में आईवी लाक्षणिक वक्र, डायोड का दृष्टकारी के उपयोग, LED photo, LED photo diode, solar cell और जेनर डायोड के आवी लाक्षणिक वक्र। जेनो डायोड क्या है, जेनो डायोड का वोल्टेज नियंत्रक की भांति उपयोग।
आगे आपका ट्रांजिस्टर और इसकी क्रियाएं, ये ट्रांजिस्टर वगैरह वगैरह ये सब कुछ डिलीट हो चुके हैं। बाकी लॉजिक गेट हमारे सिलेबस में है, logic gate, OR gate, AND gate, NOT gate, NAND gate, NOR gate. तो ये आपका सिलेबस था। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जाकर हमारे इसको प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.